हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो गाइस, कुछ भाइयों की क्वेरी थी कि जब भी अपने बैट से स्टिकर निकालते हैं तो कुछ इस तरीके से उस पर स्टिकर के कुछ पार्ट्स चिपके रह जाते हैं, इंटरनल पार्ट्स, जिसको निकालने में बहुत दिक्कत होती है। तो गाइस, बिना हीट गन के इसको कैसे निकाला जाए उसके लिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो गाइस, ये जो कलर वाला पार्ट रह गया, बीच का पार्ट, मतलब ऊपर सबसे ऊपर प्लास्टिक होता है, सबसे नीचे कागज़ सा होता है और ये ऊपर उस पर प्रिंट चिपका जो होता है, इसको भी हम तुरंत के तुरंत इजीली ब्लेड से निकाल सकते हैं स्क्रैच करके, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। वीडियो थोड़ा फास्ट है बट आप थोड़ा सेफली और इजीली निकालना है। इस तरीके से और भी कहीं पे निशान हो तो वहाँ से भी आप इस तरीके से पहले इसको निकाल दें। अब गाइस, ये बचा सबसे लास्ट वाला पार्ट, ये कागज़ का होता है और बहुत ही मजबूती से चिपका होता है। इसको अगर हम ब्लेड से अभी तुरंत निकालेंगे रगड़ रगड़ के तो काफ़ी पावर भी यूज़ करनी पड़ेगी और काफ़ी रगड़ के भी चलना पड़ेगा, तो जिससे बैट के ऊपर की लकड़ी में काफ़ी स्क्रैचेस निशान पड़ जाते हैं। ब्लेड वैसे भी पहना होता है, कहीं पे कटवट भी लग सकता है। तो इस चीज़ को स्मूथली निकालने के लिए कई लोग क्या करते हैं, इसको पहले तेल से, पानी से, कई चीज़ों से भिगाते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं इसको भिगाता हूँ बैट ऑयल से। बैट ऑयल इसलिए क्योंकि तेल, अदर तेल और पानी एक्स्ट्रा लगने से कुछ नुकसान भी हो सकता है लकड़ी को, बट बैट ऑयल क्या है, थोड़ा एक्स्ट्रा भी लगा दो, निसंकोच, कोई नुकसान नहीं होगा और रिज़ल्ट आपको हंड्रेड परसेंट देगा। तो अब हम इसको नेक्स्ट डे देखते हैं। तो देखिए गाइस, अब नेक्स्ट डे बहुत ही आराम से निकल रहा है क्योंकि कागज़ पूरा भीग चुका है, तेल पी चुका है और अपनी पकड़ लूज़ कर चुका है बैट पे। तो देखिए बड़े आराम से हम इसको निकाल पा रहे हैं। ये देखिए नज़दीक से आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा ये फास्ट किया हुआ है वीडियो, लेकिन आपको थोड़ा प्यार से ही ब्लेड चलाना है। बट देखिए बड़े आराम से चीज़ें हो जा रही हैं, कहीं पे कोई ब्लेड का निशान या एक्स्ट्रा पावर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही। तो गाइज़, I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगी और कुछ भाइयों की जो क्वेरी थी वो भी सॉल्व हो गई होगी। तो भाइयों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।